अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं फैद मलिक और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Islamic Duniya. तो वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल का आइकन को भी क्लिक कर दें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिलती रहे। चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं।
करें। अगर घर में मौजूद ख़वातीन jhadu lagate waqt साथ साथ ये पढ़ लिया करें जो अमल आपको बताने जा रहा हूँ, तो अल्लाह उस घर से हर तरह की बेबरकती को ख़त्म फरमा देता है। उस घर में इतना रिज़्क नासिल फरमा देता है और उस घर को इतना रिज़्क से भर देता है कि जानवर और परिंदे भी उन घर वालों को दुआएं देते हैं। जो अमल आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ये अमल बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। इसको आप लोग अपनी औरतों को बताएं, ख़वातीन को बताएं कि जब भी घर में झाड़ू लगाया करें, दुकान में झाड़ू लगाया करें, तो साथ साथ ये भी पढ़ती रहा करें जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। फिर देखेंगे आपके घर से बेबरकती ख़त्म हो जाएगी, आपका घर हर तरह की नहूसत से पाक हो जाएगा, शैतानी वसवसों से पाक हो जाएगा, जादू टोने से पाक हो जाएगा, हर तरह की रुकावटों बंदिशों से पाक हो जाएगा। दोस्तों, बेशक अल्लाह बहुत तौबा कबूल करने वालों से मोहब्बत करता है और खूब पाकीज़गी इख्तियार करने वालों से मोहब्बत करता है। इसलिए अपने घर को, अपनी दुकान को, जहाँ से आपको रिज़्क मिलता है उसको हमेशा पाक साफ रखा करें। एक बुज़ुर्ग बैठे वज़ू कर रहे थे, किसी ने कहा कि आप क्या बार बार वज़ू करते रहते हैं? बुज़ुर्ग ने बड़ा काबिले गौर जवाब दिया, कहा कि बेटा, मुसलमान ने जब भी अपनी तारीख लिखवाई या तकदीर बदली है तो खून से या पानी से, इन दो चीज़ों से बदली है। लिहाजा वज़ू हमें अल्लाह के आगे झुकने और सजदे की तौफीक देता है। वज़ू एक ताकत है, वज़ू एक ताल्लुक है, वज़ू अल्लाह और उसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ राब्ता है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक तंगदस्त शख्स आया, अपने हालात बयान किए तो आपने फरमाया, हमेशा बावज़ू रहा करो। फिर क्या हुआ कि काफ़ी अरसे के बाद जब वही शख्स, वही सहाबी आपकी खिदमत में दोबारा वापस आया तो कहने लगा, या रसूल अल्लाह, बावज़ू रहने की बरकत से अल्लाह ने बेशुमार रिज़्क अता कर दिया है, बल्कि इतना रिज़्क अता कर दिया है कि अब मैं मोहल्ले वालों और साथ वाली बस्तियों में भी तकसीम करता रहता हूँ। तो इससे मालूम होता है कि बावज़ू रहने से कुशादा और बरकत वाला रिज़्क भी मिलता है और अल्लाह के नबी की सुन्नत भी पूरी होती है। तो आज मैं आपको जो अमल बताने जा रहा हूँ, निहायत ही छोटा सा आसान सा अमल है। दो से तीन साल, चार साल के बच्चे को भी ये पढ़ना आता है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आपके घर में ख़वातीन मौजूद हैं, उनसे कहें कि जब भी आप घर में झाड़ू लगाया करें तो झाड़ू लगाने के साथ साथ आप लोग आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम ये पढ़ती रहा करें। जैसे जैसे झाड़ू लगाती रहें साथ साथ आऊज़ु मिनश्शैतानिर्रजीम साथ साथ ये पढ़ती रहा करें, जिसका मतलब है पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से। दोस्तों, आपके घर में यह शैतान ही होता है जो बेबरकती को लेकर आता है, जो नहुसत को लेकर आता है, जो बंदिशों रुकावटों को लेकर आता है। अगर आपकी ख़वातीन घर में jhadu lagate waqt आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम parhti रहेंगी और साथ साथ jhadu लगाती रहेंगी तो शैतान की सारी नहुसतों, शैतान के सारे वसवसों, शैतानी बंदिशों का ख़ात्मा हो जाएगा। सफाई के साथ साथ घर से सारी बेबरकती भी बाहर चली जाएगी। जितना भी शैतान ने आपके घर में गंद फैलाया होगा वो सारे का सारा बाहर निकल जाएगा और आपका घर हर तरह की रुकावटों से पाक हो जाएगा। अल्लाह पाक की बरकत नाजिल होने लगेगी। परिंदे, जानवर सब आपके घर के लिए दुआ करेंगे। एक बार अपनी ख़वातीन को कहें कि jhadu lagate waqt आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम ज़रूर पढ़ा करें। उसके बाद आपकी ख़वातीन आपको खुद बताएगी कि ऐसा करने से हमारे घर में कितनी बरकत आना शुरू हो गई है, कितनी रहमत आना शुरू हो गई है और अल्लाह पाक ने इतना रिज्क अता फरमा दिया है कि पहले इतना घर में रिज्क मौजूद नहीं था। ये छोटा सा अमल करने से इतना रिज्क आ गया है। तो इस वीडियो को आप लोग अपने तमाम बहन भाइयों के साथ ज़रूर शेयर करें, उनको भी बताएं कि अपने घर में ये अमल किया करें। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, अपनी दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।